तो कल रात को हम camping किए थे यहाँ पे कबाड़ खाना में। यही है Rahul Bhaiya, इनवाइट किए Mumbai में।
लेकिन ये अपना चावल है ना, चावल के दाने इतना बढ़ रहे हैं।
हाँ, बढ़ते रहते हैं अपने ऑटोमेटिकली यहाँ का शिवलिंग। तो अभी हम भैया को बताएं कि ये गाड़ी पे हम जाएंगे। तो कल रात को हम camping किए थे यहाँ पे कबाड़ खाना में। यहाँ देख सकते हो मेरे पीछे ये कबाड़ खाना है। कबाड़ खाना है ये HP petrol pump के पीछे ही है। तो कल रात को हम यहीं पे camping किए थे। यहाँ पे HP petrol pump का स्टाफ लोग रहता है। 1 2 3 4 5 5 रूम बना हुआ है। यहाँ पांचों में स्टाफ लोग रहता है HP petrol pump का, और उसके जस्ट पीछे कबाड़ खाना है। अभी हो गया यहाँ से अब निकलने का टाइम। अभी हम सारा सामान यहाँ से हटाएंगे, टेंट अनइंस्टॉल करेंगे, साइकिल में लोड करेंगे और यहाँ से निकल जाएंगे। यहाँ पे हम उस रूम में लगाए हुए हैं अपना मोबाइल चार्ज, मोबाइल भी लेंगे और सीधे निकलेंगे। तो चलिए इन्हीं खूबसूरत लम्हों के साथ वीडियो को करते हैं स्टार्ट। बड़े को प्रणाम, छोटों को प्यार, मेरे उम्र वालों कैसे हो यार। मैं हूं निखिल और आप देख रहे हो travel with Nikhil. Video start करने से पहले अगर मेरा चैनल आप सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और instagram पर मुझे अगर फॉलो नहीं किया तो instagram पर फॉलो कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो वहाँ जाके क्लिक करके आप सीधे जाके फॉलो कर ले, क्योंकि इधर का सारा फोटो जो है वो instagram पर ही आता है, तो वहाँ पर भी जाके आप मुझे फॉलो कर ले। एक बार आप लोगों को हम टेंट के अंदर भी दिखा देते। देखो ऐसा कोने में हम यहाँ पे सोते हैं अपना योगा मैट लगा के, और इधर अपना सामान रखते हैं। ऐसा कुछ मेरा टेंट तैयार होता है इंस्टॉल होने के बाद। हो गया मेरा सारा सामान पैक, लोड कर लिए हम साइकिल में। अब मोबाइल लेंगे और सीधा निकलेंगे यहाँ से। आगे जाके कहीं दुकान ढूंढ के हम ब्रेकफास्ट करेंगे, उसके बाद सीधा फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो अब हम सीधे मिलते हैं आपसे रोड पे। यही है वो HP का पेट्रोल पंप जिसके पीछे हम कल रात को camping किए थे। हाईवे पे आए, काफ़ी गर्मी है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी है। ये धूप हमको चुभ रहा है, ज़रा सा भी ठंडा नहीं है इधर। तो चलते चलते मुझे एक दुकान मिल गया पहाड़ों के नीचे हाईवे के किनारे, जहां हम ब्रेकफास्ट करने के लिए रुके हुए हैं साइकिल लगा के। अभी हम काकी को पोहे बनाने के लिए बोले हैं, तो अभी यहाँ पे पोहे लगेगा। अभी हम ब्रेकफास्ट करेंगे और फिर हम सीधा साइकिल उठा के ये रास्ते से Mumbai के लिए निकल जाएंगे। आज के आज मुझे Mumbai पहुँचना ही पहुँचना है, कल्याण पहुँचना है, क्योंकि वहाँ से जो मेरा दोस्त है वो कंटिन्यू कॉल पे कॉल किए जा रहा है मुझे, तो आज के आज मुझे वहाँ पे पहुँचना है। तो फटाफट ब्रेकफास्ट करते हैं और फिर यहाँ से हम निकलते हैं। यहाँ पे पोहे आ गया है मेरा, नींबू निचोड़ के अभी इसी को खाते हैं। काफ़ी अच्छा, काफ़ी बढ़िया टेस्ट है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। अभी इस दुकान में हम ब्रेकफास्ट करके निकले और अभी जा रहे हैं इधर। यहाँ पे मेरे नीचे से रेलवे ट्रैक क्रॉस किया है। ये मेन लाइन है हावड़ा टू Mumbai वाला। ये साइड में चले जाता है Mumbai और इसके अपोजिट साइड ये साइड में चले जाता है हावड़ा कलकत्ता की ओर। और हमको अभी जाना है इधर। यहाँ से अभी भी राहुल भाई का जो घर है 30 किलोमीटर दिख रहा है हमको। यहाँ पे इस बोर्ड के उस पार से हो जाता है Mumbai start. Bhiwandi 8 kilometre, Kalyan 29 kilometre, Thane 26 kilometre और Mumbai 43 किलोमीटर यहाँ लिखा हुआ है। सिटी के अंदर अब आए, बड़ा बड़ा बिल्डिंग दिखना स्टार्ट हो गया। ये पहला बिल्डिंग हमको दिखा नासिक से Mumbai आने के लिए। Mumbai इन किए तो सबसे पहला बिल्डिंग मुझे यही दिखा, सबसे बड़ा। और इधर भी है बहुत सारा बिल्डिंग, लेकिन मेरे नज़दीक में सबसे बड़ा बिल्डिंग मुझे यही दिखा। वो यहाँ पे एक मुझे बहुत बड़ा दरिया दिखा, बहुत बड़ा नदी दिखा। नदी के उस पार में शहर है, बिल्डिंग सब है और बिल्डिंग के पीछे एक पहाड़ है। मतलब धुंधला धुंधला नज़र आ रहा है। शाम के टाइम जब सूर्य भगवान डूबेंगे ना तो वो सीन देखने में इधर का लगेगा बहुत ही मस्त। और ये साइड भी वही सीन है, धुंधला धुंधला नज़र आ रहा है और नदी है बहुत बड़ा सा। तो अभी आप नदी क्रॉस करेंगे और राहुल भाई का घर आ जाएगा। वो सोसाइटी दिख रहा है, वहीं पे कहीं पे राहुल भाई का घर है।
चलो, ये मेरे खास फ्रेंड मेरा संतोष पाटिल।
जाओ जाओ, सेठ के साथ जाओ, सेठ सब देख लेगा क्या है।
<laughs> चलो हाँ
बस यही है Rahul Bhaiya जो मुझे कॉल करके यहाँ पे इनवाइट किए Mumbai में। खाली गाँव में आ गए Mumbai में, तो अब Rahul Bhaiya के साथ हम जाएंगे इनके घर पे, जहाँ पे ये ले जाएंगे वहाँ पे हम जाएंगे।
चलो
और ये बाकी सब भैया लोग हैं, भाव लोग हैं, सब फ्रेंड है भैया के।
चलो
चलिए,
जाओ जाओ जाओ, ओके जाओ जाओ।
यो सेठ मी ये भेटूया नंतर।
तो Rahul Bhaiya अपना घर ले जा रहे हैं हमको खाली गाँव में, Mumbai में। ऐसा कुछ बस्ती है, ऐसा कुछ सोसाइटी है उनका। आज जो है यहीं पे डेरा डाल लेंगे अपना, आज रात यहीं रुक जाएंगे। हो सकता है कल भी यहीं पे रुक जाएं, परसों यहाँ से निकलें। जैसा सीन होगा आप लोगों को हम बताते रहेंगे, देखते रहिएगा मेरा चैनल, मेरा वीडियो, आप लोगों को पता चलते जाएगा। Rahul Bhaiya कुछ ऐसा मुझे फ्लैट लेके आए अपना, ये 1 BHK का फ्लैट है उनका। ऐसे एक बाथरूम इधर है और एक छोटा सा रूम है और एक किचन है। तो ये जो फ्लैट है ये उन्हीं का है। इस बिल्डिंग में जो काम हुआ है, ये Rahul Bhaiya जो है यहाँ के वो बिल्डर हैं, वो ये बिल्डिंग का काम किए थे, तो ये फ्लैट उनका है। और भी बहुत सारा यहाँ पे वो बिल्डिंग में काम किए हैं, बहुत सारा बिल्डिंग वो बनाए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे एक पुराना सा दिख रहा है हमको बाहर में, वो बता रहे थे Rahul Bhaiya कि ये सब भी उन्हीं का है। और यहाँ पे एक मंदिर भी है जो रोज़ शाम को आरती होता है। तो मंदिर का नाम क्या था हम भूल गए, Rahul Bhaiya आएंगे तो पूछ के हम बताएंगे मंदिर का नाम। ये कौन सा मंदिर है Rahul Bhaiya?
जरीमरी हमारा देवी कुल देवत जरीमरी।
जरी जरी मंदिर, अच्छा अच्छा।
ये जरी मेरी माता का मंदिर है यहाँ पे Rahul Bhaiya के घर के पास में ही। तो अभी यहाँ पे हम दर्शन करने के लिए आए हैं। जय माँ। अभी हम आए हैं कोपनेश्वर मंदिर thane में, जो thane के अंदर में है। यहाँ पे कैमरा वर्जित है, हम मोबाइल से परमिशन लेके शूटिंग कर रहे हैं। यहाँ पे एकदम सख्त मना है कि आप मोबाइल से भी शूट नहीं कर सकते हो, तो हम परमिशन लेके आए। यहाँ पे Rahul Bhaiya ने मुझे परमिशन दिलाया है और परमिशन लेके हम अभी दिखा रहे हैं आपको। यहाँ पे कौन मंदिर?
कोपेनेश्वर मंदिर।
कोपनेश्वर महादेव। यहाँ के बारे में एक मान्यता है कि हर साल जो है तिल जितना होता है ना, तिल आप समझते हो ना, तिल जितना होता है उतना यहाँ पे, उतना इंच यहाँ पे हर साल बढ़ते रहता है अपने ऑटोमेटिकली यहाँ का शिवलिंग। तो काफ़ी बड़ा यहाँ पे शिवलिंग है और यहाँ का ऐसा कुछ मंदिर है। हर हर महादेव।
ये मंदिर जो है और अंदर का जो भगवान शिव का जो शिवलिंग है वो करीबन 550 साल पुराना है।
हाँ शिवलिंग। अच्छा।
और उसका ये ऐसा है कि अपना जब भी दिवाली के बाद जब ये देव वैकुंठ चतुर्दशी आपले देव दिवाली जेव्हा असते
देव दिवाळी आपली. हां,
देव दिवाली।
तभी पहले इतना नहीं था ये बड़ा, समझेंगे नहीं।
हाँ।
लेकिन ये अपना चावल है ना, चावल के दाने इतना बढ़ रहा है।
हाँ, हर साल।
हाँ, हर साल वो जो वैकुंठ चतुर्दशी या गुरु नानक जयंती जब भी आता है ना वो, हाँ, उससे पहले पहला दिन वो चतुर्दशी रहता है, तभी वो होता है रात को इधर 12 बजे उसके ऊपर कमल चढ़ाते हैं वो दिन पे, वैकुंठ चतुर्दशी बोलते हैं।
हाँ हाँ, गुरु नानक जयंती चतुर्दशी के दिन। अच्छा। हाँ।
उस दिन वो होता है कि अब मैं भी अभी 42 साल आ रहा है इधर, लेकिन इतना नहीं था बड़ा।
अच्छा।
जब भी मैं देख रहा हूँ 78 से मैं देख रहा हूँ तभी से तो इतना नहीं था, थोड़ा इतना अभी क्या इतना इतना बढ़ रहा है चावल का दाना तो उतना ऐसा मालूम नहीं पड़ेगा, लेकिन इतना साल के बाद ऐसा लगता है अभी कि भाई नहीं तो पहले ऐसा है हो जाता था, अभी नहीं हो रहा है वो।
हाँ, अब धीरे धीरे हर साल इतना। हाँ, नहीं मालूम पड़ेगा। हाथ देता है तो पकड़ा जाता था। तो ये भोलेनाथ का ही चमत्कार है,
ऐसा है, जागृत जागृत देवस्थान है ये।
जागरूक देवस्थान है।
इसमें ये मंदिर का पूरा इंफॉर्मेशन है।
इसमें यहाँ का मंदिर का पूरा इन्फॉर्मेशन।
हाँ, ये अंदर का मंदिर है, प्लस हमारा इधर एक थाना में सेंट्रल जेल है,
अच्छा हाँ, ये जो अभी बता रहे थे आप। हाँ हाँ,
जूना जेल है, उधर एक पुराना, वो भी कम से कम 350-400 पुराना साल हनुमान जी का और शनि का मंदिर है, दोनों मंदिर है, वो भी हमारा ही है।
हनुमान जी का मंदिर है। अच्छा, शनिदेव का। अच्छा।
इसके लिए वो दोनों का इंफॉर्मेशन इसमें दिया हुआ है। ये शनि और हनुमान, हाँ
तिथे बहिरे म्हणून हे आहेत ना,
हनुमान जी का।
जे आपले गुरुजी तिथं बहिरे म्हणून कोणतरी आहेत ना?
बेहरे म्हणे ते बरोबर।
हां हां, बहिरे बरोबर ना? हां.
तो ये तीनों गाड़ी जो है वो Rahul Bhaiya का है और ये बिल्डिंग भी Rahul Bhaiya का है। उन्होंने मुझे चूज़ करने बोला कि कौन सा गाड़ी पे जाना चाहते हो, तो देखते हैं। हाय।
जरा एक संभाल के
अच्छा,
घर मेरा।
अरे छोटा सा बहुत बड़ा घर है।
बस क्या दादा, <laughs> बैठो बैठो,
तो अभी फाइनली राहुल भैया के घर पे हम हैं। अभी यहाँ पे थोड़ा सा राहुल भैया क्या देखते हैं क्या करवा रहे हैं, अभी कुछ खाएंगे उसके बाद फिर निकलेंगे यहाँ से। Thank you so much Rahul भैया, thank you.
बस क्या यार। <laughs>
यहाँ पे भाभी ने मुझे पकौड़ा दिया। ये किस चीज़ का पकौड़ा है?
वो अभी आपको क्या बोलूँ, बनाना का और इसका गेहूँ का हाँ
बनाना और गेहूँ, बनाना और गेहूँ का पकौड़ा है। ये हम फर्स्ट टाइम खा रहे हैं, बनाना का पकौड़ा फर्स्ट टाइम खा रहे हैं, और गेहूँ का भी। खाने में बहुत टेस्टी है, बहुत ही अच्छा लग रहा है खाने में। तो अभी हम भैया को बताएं कि ये गाड़ी पे हम जाएंगे, हुंडई वाली गाड़ी पे। तो ये तीनों गाड़ी जो है भैया का ही है, राहुल भैया का है।
मेरा देखो कैमरा का वायर खाया चूहा ने, क्या बोलेगा अभी बोलो।
अरे
<laughs> अभी खाया, दो दो चूहा गया।
मतलब इधर चूहा आ जाता है
हाँ चूहा आता है अभी, गटर है ना।
<laughs> इसलिए दिक्कत हो रहा था। फर्स्ट टाइम हम Mumbai में कार पे घूम रहे हैं राहुल भैया के साथ। <laughs> ये अभी हम पहुंचे हैं माजेवड़ा जंक्शन में। ऊपर से दो फ्लाईओवर गया है और नीचे से एक रास्ता गया है। और यहाँ का ट्रैफिक भाई साहब, Mumbai का ट्रैफिक, इसको प्रणाम करते हैं।
हाँ। <laughs> सबसे ज्यादा इधर ट्रैफिक रहता है।
सबसे ज़्यादा ट्रैफिक लगता है तो पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा अगर ट्रैफिक लगता है तो Mumbai में लगता है। हम बड़े बड़े शहर गए, दिल्ली गए, बेंगलोर गए, चेन्नई गए, लेकिन इतना ट्रैफिक हम कभी नहीं देखे कहीं पे।
हाँ किधर नहीं देखा।
यहाँ पे एक तालाब है वहाँ पे और शिव जी का स्टेचू है बीच में, लेकिन अंधेरा है उधर, पता नहीं चल रहा है। ये कौन सा जगह राहुल भैया?
उपवन थाना, उपवन उपवन इथेच आहे।
थाना उपवन। अच्छा, वहाँ पे अंधेरे में एक शिव जी का स्टेचू है, अंधेरा है।
टॅक्स लागला आपला,
और ये तालाब है और ये जो एरिया है ये कपल का एरिया है।
टॅक्स लागला हो ना।
और यहाँ पे वैसा कुछ है नहीं, अंधेरा है पूरा।
मी आता ठाण्याला आलोय। नाही होणार।
यहाँ पे झील के किनारे बहुत सारा रेस्टोरेंट, बहुत सारा दुकान है। और ये भक्त कल्याण गणपति जी, जय गणपति बाप्पा। ये एरिया का नाम है वर्तक नगर।
इधर का साई बाबा मंदिर फेमस है एकदम।
यहाँ पे भी एक साईं बाबा मंदिर है, वो फेमस है यहाँ पे Mumbai में, thane में फेमस है। और Mumbai का हर इलाका हमको एक जैसा देखने में लगता है, पता नहीं क्योंकि यहाँ के सारा बिल्डिंग ही बड़ा बड़ा है। <laughs>
<laughs>
रेमंड का जो कपड़ा आता है उसका फैक्ट्री जो है ये इधर ही है। ये ये बाउंड्री के उस पार में पूरा ये दरवाज़ा है, यही दरवाज़ा ना, ये दरवाज़ा आगे भी है।
हाँ यही है। और एक आगे भी एक,
और ये मेन दरवाज़ा है रेमंड उसका, हाँ ये मेन दरवाज़ा है रेमंड का फैक्ट्री का।
ये देखो, ये देखो।
लाल बाग गिरगांव चौपाटी।
हाँ, और इधर ये पूरा विक्रोली से इधर आता है। देखो अब गाड़ी स्लो करेगा उधर।
अच्छा, ये कौन सा गणपति बताया?
बड़ा बड़ा गणपति इधर ही विसर्जन होता है, विसर्जन, हाँ गणपति विसर्जन घाटी, हाँ इधर ही होता है Left side.
अच्छा, बड़ा बड़ा जितने मतलब कि सब गणपति इधर ही विसर्जित होते हैं। अच्छा, जब हम सुबह पेट्रोल पंप से निकले थे तो Mumbai thane इन कर रहे थे, तो वहाँ पे ओवर ब्रिज से हम यहाँ का शूट किए थे। तो यहाँ पे जो रिवर है, यहाँ पे जितना thane का गणपति जी का विसर्जन होता है सब यहीं पे, यही इसी रिवर में होता है। और जो लालबाग का राजा है वो Mumbai का समुद्र में जाके विसर्जन होते हैं। तो I love कलवा खारी गाँव, यहाँ से खारी गाँव स्टार्ट होता है जहाँ पे राहुल भैया thane में रहते हैं। हमको पता ही नहीं था कि थाना एक अलग डिस्ट्रिक्ट है, हम सोचते थे कि Mumbai के अंदर में ही आता है, लेकिन आज पता चला, राहुल भैया ने बताया कि ये थाना जो है अलग डिस्ट्रिक्ट है। वो कसरा घाटी जो हम क्रॉस किए थे वो कसरा घाटी आता है अपना thane डिस्ट्रिक्ट में, और बाकी वो त्र्यंबकेश्वर और घूटी जो आता है वो आ जाता है नासिक डिस्ट्रिक्ट में। और Mumbai यहाँ से, Mumbai डिस्ट्रिक्ट जो है यहाँ से स्टार्ट होता है 5-6 किलोमीटर के बाद ना राहुल भैया, बराबर?
हाँ 5-6 किलो
हाँ, 5-6 किलोमीटर के बाद यहाँ से Mumbai डिस्ट्रिक्ट चालू होता है। तो अभी हम thane में हैं, अभी प्रॉपर खारी गांव में है, अभी हम Mumbai इन किए ही नहीं है।
प्रॉपर खारेगांव में कलवा।
तो अभी यहाँ पे हम एक शिव जी का मंदिर आए हुए हैं। कौन सा शिव जी मंदिर है राहुल भैया?
अरण्येश्वर मंदिर।
अरुणेश्वर, अरुणेश्वर मंदिर है यहाँ पे।
हाँ अरण्येश्वर,
तो अभी यहाँ जाके हम दर्शन करते हैं। कैमरा अलाउ है ना?
हाँ कैमरा। मामा काय
राहुल काय?
हे पूर्ण jyotirling फिरतायत सायकलवरून।
हाँ का?
हाँ jyotirling पूर्ण म्हणजे आता
तो यहाँ पे सर खड़े हैं विजय पाटिल, इन्हीं का ये मंदिर है। तो ये कौन सा मंदिर है सर?
अरण्येश्वर
शिव जी का ही मंदिर।
शिव जी का मंदिर ना।
खुद का मंदिर है।
जय गणपति बप्पा
गणपति बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ति मोरया।
मोरिया मोरिया। यहाँ पे नंदी जी हैं और यहाँ पे मारुति भगवान हनुमान जी।
कलवा खारीगांव में सबसे बड़ा मंदिर, कलवा खारीगांव, कलवा खारीगांव में सबसे बड़ा मंदिर अरण्येश्वर मंदिर शिव जी का।
कहाँ? कलवा खारे हो सबसे बड़ा मंदिर, और शिवलिंग भी सबसे बड़ा ही होगा।
हाँ शिव, हाँ सबसे बड़ा कलवा खारीगांव
कलवा, ये कलवा खारी गांव में thane के अंदर में ही पड़ता है। यहाँ का सबसे बड़ा मंदिर और सबसे बड़ा शिवलिंग है ये। यहाँ पे बहुत अच्छे से दर्शन हुआ, बहुत ही अच्छा शिवलिंग था। और यहाँ के पंडित जी ने बहुत चीज़ यहाँ के बारे में बताया और प्रसाद भी दिए मुझे। और जब बता रहे थे वो तो हम शूट करना चाहते तो उन्होंने बताया, बोला कि शूट मत करो, हम आपको पर्सनली बताते हैं। तो घूम फिर के वापस हम आ गए यहाँ पे रूम पे। और यहाँ पे मेरे से मिलने के लिए ये भाई आया है, महेंद्र पाटिल।
महेंद्र पाटिल।
नाम बताओ? प्रीत पाटिल। प्रीत पाटिल। और पापा हैं?
हाँ मैं इनका
अच्छा, तो मेरे से मिलने के लिए आए हैं यहाँ पे। Thank you so much, thank you so much. ये Rahul Bhaiya के सब रिलेटिव दोस्त है, अपना भाई है। Thank you. तो वीडियो को यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं कल आपसे अगले वीडियो में कुछ नया चीज़ लेके। Rahul Bhaiya कल फिर हमको घुमाने ले जाएंगे, तो उनके साथ जाएंगे, अगला वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। Bye bye, take care, good night.